नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे हृदय स्थल सिद्धांत। अल्फ्रेड जॉन मैकिंडर का हृदय स्थल सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से जो प्रश्न है वेरी शॉर्ट, शॉर्ट या फिर लॉन्ग क्वेश्चन के रूप में पूछे जाते हैं। हर बार आप देख लीजिए अनसॉल्व उठा करके क्वेश्चन आया है। तो भौगोलिक विचारधारा का एक टॉपिक है, आप सभी लोग जानते हैं। हृदय स्थल सिद्धांत सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Heartland Theory, यानी हार्टलैंड। Heartland Theory या हृदय स्थल सिद्धांत शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जेम्स फ्रेयर ग्रीव ने किया है। किसने किया है? जेम्स फ्रेयर ग्रीव ने सर्वप्रथम हार्टलैंड शब्द का प्रयोग किया था, यानी हृदय स्थल सिद्धांत का प्रयोग किया था। लेकिन इसको सिद्धांत के रूप में मैकिंडर ने स्थापित किया। देखिए, ये जो जेम्स फ्रेयर ग्रीव है, इन्होंने सिर्फ हृदय स्थल, ये हार्टलैंड, इतने शब्द का प्रयोग किया था, लेकिन इसमें जो सिद्धांत जोड़ा वो किसने जोड़ा? तो मैकिंडर ने जोड़ा। यानी मैकिंडर ने हृदय स्थल को एक सिद्धांत के रूप में परिभाषित किया। ये आपको थोड़ा सा लिख देना है। अब फिर यहाँ थोड़ा सा आपको हल्फोर्ड जॉन मैकिंडर इनके बारे में बता देना है। हल्फोर्ड जॉन मैकिंडर के बारे में, ग्रेट ब्रिटेन में हल्फोर्ड जॉन मैकिंडर को भूगोल का पितामह अथवा संरक्षक कहा जाता है। मतलब ये भूगोल के पिता, पितामह या संरक्षक माने जाते हैं ब्रिटेन में। और इनका जन्म 1861 में हुआ था। अगर जन्म आपको नहीं याद है तो ना लिखिए, कोई बात नहीं, लेकिन इतना आपको ज़रूर लिखना है हल्फोर्ड जॉन मैकिंडर के बारे में कि इनका जन्म ग्रेट ब्रिटेन में हुआ था, तो सभी लोग जानते हैं, और इनको ग्रेट ब्रिटेन में भूगोल का पितामह या संरक्षक कहा जाता है। फिर यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है चाहे जैसे भी। मैकिंडर ने सन 1902 ईस्वी में ब्रिटेन एंड ब्रिटिश सीज, ये ब्रिटिश होगा, यहाँ आर जहाँ है यहाँ पर यस होगा, 1902 ईस्वी में ब्रिटेन एंड ब्रिटिश सीज नामक पुस्तक का प्रकाशन किया और 1904 ईस्वी में रॉयल जियोग्राफिकल सोसाइटी में मैकिंडर ने अपना शोध पत्र, यानी अपने शोध पत्र जियोग्राफिकल रिवॉर्ट ऑफ हिस्ट्री को प्रकाशित किया। यानी इनका एक शोध पत्र था। सबसे पहले तो यहाँ पर इनकी एक बुक देख लीजिए, ये जो इनकी बुक है 1902 ईस्वी में ये बुक प्रकाशित हुई, ब्रिटेन एंड ब्रिटिश सीज। फिर 1904 ईस्वी में रॉयल जियोग्राफिकल सोसाइटी में इन्होंने अपना एक शोध पत्र का प्रकाशन किया जिसका नाम था जियोग्राफी रिवोट ऑफ हिस्ट्री।
1919 में इस शोध पत्र में सुधार करके इसका नाम बदल के क्या रख दिया, demographic ideal and reality. Demographic ideal and reality इसका नाम बदल करके रख दिया, यानी जो जियोग्राफिकल रिपोर्ट ऑफ हिस्ट्री है इसी का नाम बदल के 1919 में ये कर दिया। इतना आपको लिखना है, ये थोड़ा फैक्ट है, थोड़ा सा एक दो बार पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। और ये जो थ्योरी है जल्दी किसी के समझ में आती भी नहीं है। अब ये जो शोध पत्र है डेमोग्राफिक आइडियल एंड रियलिटी, इसी में यानी इसी शोध पत्र में पहली बार हार्टलैंड शब्द का प्रयोग किया गया था, और किसके द्वारा, मैकिंडर के द्वारा। अब इस पुस्तक में क्या कहा गया, जियोग्राफिकल रिपोर्ट ऑफ हिस्ट्री में इन्होंने कुछ बातें बताई थी, उसको देख लेते हैं। भविष्य में समुद्र शक्ति की अपेक्षा स्थल शक्ति, यहाँ देखिए अधिक निर्णायक होगी। यहाँ कुछ मिस्टेक हो सकती है। भविष्य में समुद्र शक्ति की अपेक्षा स्थल शक्ति अधिक निर्णायक होगी। यूरोप, एशिया और अफ्रीका को संयुक्त रूप से पुरानी दुनिया के नाम से जाना जाएगा और यही तीनों महाद्वीप के संयुक्त भूभाग से निर्मित विशाल स्थलीय भूभाग को विश्व द्वीप कहा जाएगा। अब ये बात ध्यान में रखिए, यूरोप और एशिया और अफ्रीका ये तीन महाद्वीपों को सम्मिलित रूप से विश्व द्वीप नाम दिया जाएगा। मैकिंडर का विचार था कि समुद्री यात्राओं द्वारा नवीन देशों की खोजों का समय तो अब समाप्त हो चुका है, अतः विश्व के अधिकांश देशों महाद्वीपों की खोज भी हो चुकी है, किंतु साइबेरिया एक ऐसा क्षेत्र है जिसे पूर्णतः अभी तक खोजा नहीं गया है। यह पुरानी दुनिया यानी कि एशिया, अफ्रीका और यूरोप का अभेद प्रदेश है, मतलब इसको कोई भेद नहीं सकता। ये जो साइबेरिया वाला इलाका है यहाँ तक अभी कोई जा ही नहीं पाया है। ये समुद्र से काफ़ी दूर है, अतः जलीय शक्ति का प्रभाव भी यहाँ पर नहीं है। अब ये जो विश्व द्वीप है, जो मैंने आपको बताया कि एशिया, अफ्रीका और यूरोप को मिलाकर विश्व द्वीप कहा जाता था, तो विश्व द्वीप को मैकिंडर ने तीन भागों में विभाजित किया। पहला है हृदय स्थल, इसको आप सिद्धांत ना लिखिए, हृदय स्थल, और दूसरा है आंतरिक अर्धचंद्राकार पेटी या क्षेत्र, और तीसरा है बाह्य अर्धचंद्राकार पेटी या क्षेत्र। आप इसको पेटी की जगह क्षेत्र भी लिख सकते हैं, जैसे आंतरिक अर्धचंद्राकार क्षेत्र, बाहरी अर्धचंद्राकार क्षेत्र। और पहला क्या है, हृदय स्थल। अब इसी को हम लोग को पढ़ना है आगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं हृदय स्थल। विश्वद्वीप, विश्वद्वीप का आंतरिक भाग जो पूरब, पश्चिम तथा दक्षिण में पर्वतीय श्रृंखलाओं से घिरा है तथा उत्तर में हमेशा बर्फ से ढका रहता है, उसे मैकिंडर ने सबसे पहले ध्रुवीय क्षेत्र नाम दिया और बाद में इसका नाम बदलकर हृदय स्थल कर दिया। ओके, तो अभी मैं आपको थोड़ा सा मैप में दिखाता हूँ, पहले आप पढ़ लेते हैं। 1904 ईस्वी में मैकिंडर ने हृदय स्थल का सीमा निर्धारण इस प्रकार किया, मतलब यहाँ पर हृदय स्थल का उत्तरी विस्तार कहाँ तक है, दक्षिणी विस्तार, पूर्वी, पश्चिमी, ये सब इन्होंने बताया। इन्होंने कहा हृदय स्थल का उत्तरी सीमा आर्कटिक महासागर तक लगती है। पूर्वी सीमा प्रशांत यानी साइबेरिया के तट तक और पश्चिमी सीमा हिमालय यांगटी सिक्यांग यानी कि ये पश्चिमी एशिया तक। अब यहाँ है दक्षिणी सीमा वोल्गा नदी के या फिर कैस्पियन सागर के पास तक इसकी सीमा लगती है। अब इसको थोड़ा सा मैप में समझ लेते हैं। ये जो पाइवोट एरिया आप देख रहे हैं यही है हार्टलैंड, और यहाँ खास करके जो साइबेरिया वाला भाग है बेसिकली इसी को शामिल किया जाता है। यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा दिखाया है तो यहीं इसको शामिल किया जाता है। और इसके बा-, बाहर अगर आप जाएंगे तो इनर यानी कि आप आंतरिक अर्धचंद्राकार पेटी इसको बोलते हैं, और इसके बाहर जाएंगे तो यहाँ पर आपको बाह्य अर्धचंद्राकार पेटी मिलेगी। ओके, तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि Heartland Theory सबसे बीच में है। ये जो हार्टलैंड यानी हृदय स्थल वाला इलाका है, साइबेरिया वाला, उत्तर में एकदम ठंडे प्रदेशों से घिरा है यानी कि आर्कटिक महासागर से घिरा है। फिर इसके बाद आ जाता है आंतरिक अर्धचंद्राकार पेटी और सबसे बाद में बाह्य अर्धचंद्राकार पेटी आता है। तो हृदय स्थल बेसिकली आप कह सकते हैं जो साइबेरिया वाला क्षेत्र है रूस का, वही है। कहीं कहीं आपको मध्य एशिया भी लिखा मिल जाता है। अब यहाँ है आंतरिक अर्धचंद्राकार क्षेत्र क्या है, तो मैंने आपको बताया ही मैप में। हृदय स्थल की ओर स्थित स्थलखंड आंतरिक अर्धचंद्राकार क्षेत्र के नाम से जाने जाते हैं। इसमें ईरान, अफगानिस्तान, मंगोलिया के देश शामिल हैं। बाह्य अर्धचंद्राकार अर्धचंद्राकार क्षेत्र के चारों ओर विस्तृत जलीय क्षेत्र को बाह्य अर्धचंद्राकार क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। फिर यहाँ है कि भाई हृदय स्थल सिद्धांत के अनुसार अब हमें संक्षेप में थोड़ा सा लिखना है, तो क्या लिख सकते हैं कि जो पूर्वी यूरोप पर शासन करेगा वही हृदय स्थल को नियंत्रित करेगा, जो हृदय स्थल पर शासन करेगा वही विश्व द्वीप को नियंत्रित करेगा, जो विश्व द्वीप पर शासन करेगा वह विश्व को नियंत्रित करेगा। ये हृदय स्थल सिद्धांत का मूल तत्व है, आप कह सकते हैं एक प्रकार से। तो यानी कि स्टार्टिंग कहाँ से होती है? पूर्वी यूरोप, यानी कि हृदय स्थल में प्रवेश करने का द्वार कहाँ पर है? पूर्वी यूरोप में। अब इसमें कुछ बदलाव किए गए इसकी सीमा में। उन्नीस सौ तिरालीस में मैकिंडर ने अपनी पुस्तक, यानी इनकी एक और, एक और पुस्तक है the round world and winning peace में हृदय स्थल की सीमा में परिवर्तन किया और बताया कि विश्व में प्राकृतिक संसाधनों से युक्त दूसरे क्षेत्र भी शक्ति के केंद्र बन सकते हैं। अब चूंकि साइबेरिया पर अभी तक कोई पहुंच नहीं पाया है और कहा जाता है वहाँ पर संसाधन बहुत अधिक पाए जाते हैं, लेकिन हृदय स्थल में उन्नीस सौ तिरालीस में परिवर्तन करके मैकिंडर ने कहा कि साइबेरिया के अतिरिक्त और भी अगर कोई क्षेत्र हैं जो सक-, जो प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण है तो वो भी हृदय स्थल के रूप में बन सकते हैं। इसके अनुसार ये देखिए यहाँ पर लिखा भी है, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी तट और यूरोप के पश्चिमी तट को मैकिंडर ने मिडलैंड का नाम दिया और यही मिडलैंड भविष्य में हार्टलैंड को टक्कर दे सकता है। तो इसको आप ये देखिए, एक बार में अगर पढ़ेंगे तो आपको शायद ना समझ में आए, थोड़ा सा ये टॉपिक उलझा हुआ है, लेकिन इसको दो तीन बार पढ़ेंगे, नोट्स को पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में ज़रूर आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा देखिए, अगर दो नंबर में कहीं आ जाए कि दो नंबर में आपको लिखना है तो आप इतना लिख सकते हैं। सबसे पहले तो आपको ये लिखना है कि हृदय स्थल सिद्धांत को किसने दिया, तो हल्फोर्ड जॉन मैकिंडर ने दिया था, जो कि ब्रिटेन के भूगोलवेत्ता थे। फिर आपको ये लिख देना है, फिर आपको दो नंबर मिल जाएंगे।